जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे राधा अष्टमी साल 2023 में कब मनाई जाएगी और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही हम आपको बताएंगे राधा अष्टमी की संपूर्ण पूजा विधि और व्रत कथा के बारे में। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को राधा अष्टमी का व्रत रखा जाता है। शास्त्रों में इस तिथि को श्री राधा जी का प्राकट्य दिवस माना गया है। पद्म पुराण के अनुसार राधा जी राजा वृषभानु की पुत्री थीं और राधा जी के माता का नाम कीर्ति था। पुराणों के अनुसार राधा जी माँ लक्ष्मी की अवतार थीं। जब कृष्ण जी द्वापर युग में जन्म लिया तो माँ लक्ष्मी ने भी राधा रूप में प्रकट हुईं। भगवान श्री कृष्ण के बिना राधा जी अधूरी हैं और राधा जी के बिना श्री कृष्ण जी अधूरे हैं। दोस्तों, जन्माष्टमी के लगभग पंद्रह दिन के बाद ही राधा अष्टमी का पर्व मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार जो व्यक्ति जन्माष्टमी का व्रत रखता है और राधा अष्टमी का व्रत नहीं रखता तो उसे जन्माष्टमी के व्रत का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है। इस दिन जो भी व्यक्ति सच्चे मन से और श्रद्धा से राधा जी की आराधना करता है उसे अपने जीवन में सभी प्रकार के सुख साधनों की प्राप्ति होती है और उसे अपने जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है। आपको बता दें कि राधा कृष्ण जिनके इष्ट देव हैं उन्हें राधा अष्टमी का व्रत अवश्य रखना चाहिए। श्री राधा रानी सर्वतीर्थमयी एवं ऐश्वर्यमयी हैं। इनके भक्तों के घर में सदा ही लक्ष्मी जी का वास रहता है। माना जाता है कि इस दिन राधा जी से मांगी गई हर मुराद पूरी होती है। जो व्यक्ति इस दिन राधा जी के नाम का मंत्र जाप या स्मरण करता है वह धर्मार्थी बनता है और धन की प्राप्ति भी करता है, साथ ही मोक्ष मिलता है। संतान और पति की लंबी आयु के लिए भी इस व्रत का खास महत्व है। आपको बता दें कि राधा अष्टमी के दिन शुद्ध मन से व्रत का पालन किया जाता है। इस दिन प्रातःकाल उठकर स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। फिर राधा जी की सोने या किसी अन्य धातु से बनी हुई मूर्ति की स्थापना करें। पूजा स्थल पर सबसे पहले कलश स्थापित करें। अब एक तांबे का बर्तन रखें और राधा जी की मूर्ति को पंचामृत से स्नान कराएं। अब राधा जी को सुंदर वस्त्र आभूषण से सजाएं। अब लकड़ी की चौकी पर लाल रंग का वस्त्र बिछाकर उस पर राधा जी की मूर्ति स्थापित कर दें और साथ में कृष्ण जी की भी पूजा अवश्य करें। अब राधा कृष्ण की विधिवत पूजा करें। राधा जी को रोली, अक्षत, फल, फूल, माला, मिठाई का भोग लगाकर धूप दीप जलाकर आरती करें। फिर पूजा के बाद दिन भर का उपवास करें और व्रत के अगले दिन सुहागिन महिलाओं और ब्राह्मणों को भोजन कराकर दक्षिणा देनी चाहिए।
इस दिन राधा कृष्ण जी के मंदिर में ध्वजा, पुष्पमाला, वस्त्र, पताका, तोरण व विभिन्न प्रकार के मिष्ठान एवं फलों से मिष्ठान एवं फलों से श्री राधा जी की स्तुति करनी चाहिए। इससे राधा रानी के आशीर्वाद से धन की कभी भी कमी नहीं होती और जीवन में खुशियाँ आती हैं। चलिए सुनते हैं राधा अष्टमी की व्रत कथा। एक बार राधा गोलोक के एक बार राधा गोलोक से बाहर कहीं गई थीं। उस समय श्री कृष्ण अपनी विरजा नाम की सखी के साथ विहार कर रहे थे। संयोगवश राधा वहां आ गईं। विरजा के साथ कृष्ण को देखकर राधा क्रोधित हो गईं और कृष्ण एवं विरजा को भला बुरा कहने लगीं। लज्जावश विरजा नदी बनकर वहां से चली गई। कृष्ण के प्रति राधा के क्रोधपूर्ण शब्दों को सुनकर कृष्ण का मित्र सुदामा आवेश में आ गया। सुदामा कृष्ण का पक्ष लेते हुए राधा जी से आवेशपूर्ण शब्दों से बात करने लगा। सुदामा के इस व्यवहार को देखकर राधा नाराज हो गईं। राधा ने सुदामा को दानव रूप में जन्म लेने का श्राप दे दिया और क्रोध से भरे हुए सुदामा ने हित अहित का विचार न करते हुए राधा को मनुष्य योनि में जन्म लेने का श्राप दे दिया। राधा के श्राप से सुदामा शंखचूड़ नामक दानव बना, जिसका वध भगवान शिव जी ने किया और सुदामा के श्राप के कारण राधा को मनुष्य रूप में जन्म लेकर धरती पर आना पड़ा। चलिए अब जानते हैं कि साल 2023 में राधा अष्टमी का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि राधा अष्टमी 23 सितंबर 2023 दिन शनिवार को मनाई जाएगी और अष्टमी तिथि की शुरुआत 22 सितंबर 2023 की दोपहर को एक बजकर पैंतीस मिनट पर होगी और अष्टमी तिथि की समाप्ति 23 सितंबर 2023 की दोपहर को बारह बजकर सत्रह मिनट पर हो जाएगी और पूजा का शुभ मुहूर्त 23 सितंबर की सुबह ग्यारह बजकर एक मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि दो घंटा पच्चीस मिनट की रहेगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।